इस अदर अधाइस तीज बस्तीस चूटीस होता इसके अंदर अच्छा। इसके अंदर कम से कम मिनिमूम पचास पीस लेने होते हैं उसमें पचाट डिजाइन आएंगे यह सेल में बिक्ती आइटन 200-200-300 रुपए के सेल लगते साथ रुपए मिलने वाली होल सेल में गांदेगर की मार्किट में मिलने वाली है साथ रुपए तो सब्सक्राइब अगये है ऐसाथ रुपएं परस चार्ट नें पड़ते हैं कम से कम řी बुचलर कम से कम से कुंटल में क्या गए पेरना कोटन के लिए आपको इसके लिए ड्रेस रहेंगे मावीर गली दिल्ली के अंदर रहें गली गली इंट्री करते ही तीसा पानदी कि रहें पांच पीस की गड़ी होती है तो चीस अतर था पंदर पीस का बंडल आता है आप तो दो लिए सकते हो आप तीन करनी से पे जहांपर जिन्स की स्टाट की जो रेंज है वह साथ बसे स्टाट होने वाली है तो मैं तो यह है दुकान और यह रोड से आप अंदर इंते महारवी वाली गली में आते हैं तो रोड पर चार पर दुकान आगे राइट सहने पड़ेगी दुकान अब बात करते कि रेट जो बता गया साथ हुए कैसे सच में रेट है या उसे जादा है कम है होल से में काम करने के दिखाते हैं आपको प्राइस किया जुकान में जो प्राइस बतागे वही प्राइस है कम है जाद है वही नमस्कार अब यह अपने एरिये में पूरा तहले का मशा रखा है साठ साट रोपे बता अब लोगों को ऐसे बाट रोंट है सेवा कूब कर रहे मादा पार पॉन सच में है या मतलब सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें अगर आप साट वाला पैंट लेते हैं तो कौंटिटी अच्छी खासी होगी और दूसरी बात अगर आप दिल्ली के बाहर से हैं और आप घर बैठी माल मगाना चाहते तो कौंटिटी अच्छी खासी होगी अगर आप यहां पर आके माल लेना आते हैं तो आपकी क्वांटिटी मैटर नहीं करती पड़ा पचासाट पीस आप ले सकते हैं अब बात करते हैं कि रेट क्या है पैंट के कपड़े क्या है और आपका नम किया होगा अभिए अपका नाम क्या होगा अओट हाई साट रुपे इसके अंदर कम से कम मिनिमूम पचास पीस लेने होते हैं उसमें पचाट डिजाइन आएंगे यह सेल में बिक्ती आइटम 200-200-300 रुपई के सेल लगती है बहुत बढ़िया अच्छा उसके बाद दिया उसके बाद पिर भी हूंची रेंज आती रहती है अपनी इस टाइप की आती है 210 रुपई की आइटम है अपने पास स्टार्ट है और फिर और साड़े चार सो पान सुर्पई तक वराइटी आपको मिल जाएगी अच्छा अच्छा दुकान पढ़ती कहां अपनी है दुकान पढ़ती कहां पर रहे है यह सर कांधी नगर महावीर गली म अबीर गली में एंट्री करते हैं राइट हैंड पर तीन दुकान चोड़के अपनी दुकान अगर किसी बी परसन को एक दो पीज चाहिए हो तो नहीं सर एक दो पीज नहीं मिलता है अपना होल से ले बलका माल जाता है 50 तो पीज कम से कम लेने पर पिस कम से कम अच्छा बे अच्छा इस तीस बत्तीस चूंती साइज मिल जाएगा अपको यह 240 250 260 रुपे की अच्छा इससे उपर आइटम बढ़ेंगे इससे उपर मिल जाएगी जो 708 रुपे की अपन बेच दूपान पे वो इस टैप की आइटम आएगी 310 रुपे 320 रुपे 330 रुपे की अच्छ इसके वह quantity लेने लिए क्सें मिलता है तीन कलर दो कलर लेने पड़ते हैं कम से कम दो कलर कम से कम लेने पड़ेंगा तो बैदा कर आप दूंग आप लेना चाहते हैं तो भीया का नंबर है आपको माल मिलेगा और रिटेल में यहां पर संपर्क ना करें होल से वाली संपर्क करके और अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं अगर अगर किसी को किसी को न्या बच्छा करना हो तो कम से कम इंवेश्मेंट क्या रहेगा बिया कम से कम 20-25 रुपई की जीन्स कम से कम लेनी पड़ेगी इंसान है तो अच्छा उसमें सारी रेंज आ जाएगी उसके अंदर 200 वाला 200 वाला 300 वाला 400 वाला सारी आइटम बिला के देंगे आपको इस वीडियो के बीच में जो पैंट दिखा रहे हैं और यह जो पैंट आपको दिखा रहे हैं इसका कपड़ा को बहुत अच्छा होगा यहां कपड़े नहीं है अगर रेट थोड़ा उपर नीचे हो सकता है पर जातर कोशित है कि रेट वही रहेगा अच्छे बहुत बहुत इसकान फॉट नहीं होता है जो जहां तक कर पाएंगे नया जोड़ना है तो जरूर करेंगे तो जो कम से कम आप बेस दोगे 1100-1200 रुपे की जीन्स वह हमारे पर कम से कम 400 रुपे तकी आइट है थोड़ा एक दिखाएत हो कपड़ा डिजान बढ़े ची है के अंदर पीस है बहुत बढ़िया पिस्क कोछ ऐसा है इस थायज कि आइटम होगी तो शेड़ कच अथिए जिरस टेप कर इन्दर आइटम होगी है बढ़िया अबू आइटम होगी थाइट अच्छ आख जायगी जाए कि इस निटाइज निड़ जाए अच्ट कोई आपसे पहना कोटन के अंदर है कि अधर यह देखो इस टाइब के कलर आ जाते हैं इस ताइब कलर मिल जाएंगे कम से कम 10-12 कलर मिल जाएंगे इसके विए जिसे पहले पाइब तो कि दुबारा जाएंगे सारी रखनी पड़ेंगे तो इसे सारी रृटिल के लिए रिटेल के नहीं है तो प्रीज वाले संपर्क ना करें केवल होल्सेल में यहां बिजनेस स्टार्ट करने के लिए कौल सकर सकते हैं करते हैं उस रेंज के आपको मिल जाएगी और अगर आप आना चाहते हो तो आप नहीं दिल्ली के अंदर रही है गांदी नगर मावीर गली उसके एंट्री करते ही तीसरी दुपाने राइगा दिल्ली के बहार से आता है तो उसको यहां पर कैसे आना पड़ेगा दिल्ली से ब पाले को कहना है मुझे गांदी नगर जाना है कपड़े की होलसेल मार्किट वहां पर आके आपको कोल कर सकते हो गांदी नगर में एंट्री मारते ही कोल करोंगे हमारा लड़का आपको लेने पहुंच जाए अच्छा यहां पर नियर्वाइस मेर्ट स्टेशन कौन सा अबीर वाली गली में छोड़ना तो आपको गली के सामने के बाद अंधर करते हैं तिस्ती चौती दुकान है राइट साइड में जो की है क्या लाम पर अक्षरा अक्षा अक्षा गार्मेंट के नाम से दुकान है और यहां पर यही भाया नजर आएंगे और मैंग भाया ने यहां पर स्टार्टिंग रेंज चार्टिंग रुपे तक हाई रेंज है और शट्ट भी हमारे पास तो मैं आपको बता दू यह वीडियो थी उन लोगों के लिए और इस वीडियो आपको एसी वीडियो मिलते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर भी करते हैं ताकि लोगों तक ही इनफोर्मेशन पहुंची रहे और कमेंट करके बताएं कि इस दुकान पर आए हैं तो आपको कैसरेट मिला दिया गया है क्या यह दुकान आपके लिए बेनिफिशल है या नहीं है और फिर मैं बोलूंगा चैनल को पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करो वीडियो को शेयर भी करता कि आपको ऐसी पर नहीं है डिजाइन ज्यादा लेने पीस कम-कम लेने तो एक एक चट्टी भी आपको ले सकते हो यह बहुत को प्रमार है दुकान में दोकान में उपर भी गोदाम है नीच्चर भी गोदाम है यहेंदर सीमितनी कम सब्सक्राइब कर दस बीजार पीस भी चाहिए तो वह खर्चा उतना ही आएगा जानेगा और दस पीस लोगे तो भी उतना है एक सवल और क्या कोरियर फैसलेटी उपलब्द है हमारे पस कोई चार्जिस नहीं लगता है कुरियर का अगर एक पारसल में 250-250-250 आते हैं अगर वह आप हमसे लेते हो तो कुरियर चार्ज बिलकुल फ आना है तो पेमेंट आपको पहले करनी होगी माल आपके बास विदेन थीन सा चार्ज दें पहुंच जाएगा कम क्वांटिटी होती है तो अगर आपका सौ से नीचे प्रफिस होते हैं यानिकि असी भी होते हैं तो पूरे चार्ज आपका होता है और सौ से उपर होते हैं त झाल झाल